जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करते हो आपके यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि विवाह संबंधी अड़चनों, बाधाओं को दूर करने के लिए हल्दी की गांठ का बहुत अधिक उपाय बताया जाता है। जानते सभी हैं मगर इसको करते नहीं हैं। आपको एक चीज बताऊं, कोई भी उपाय, कोई भी टोटका आप सिर्फ मन को बहलाने के लिए ना करें। किसी भी उपाय को करना है तो विश्वास और श्रद्धा के साथ कीजिए। आप ये सोचिए, जब भी आप कोई उपाय सुनते हैं या उसको करने के लिए सोचते हैं तो इस ये सोच के कीजिए कि इस उपाय को करने से आपके जीवन की जो भी समस्या है वो अवश्य दूर होगी, आपको उसका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा। ये सोच के मत कीजिए कि आज उपाय सुने, ठीक है, करके देखते हैं इसका फल क्या मिलता है। ऐसा नहीं, विश्वास और श्रद्धा के साथ जब भी हम कोई उपाय करते हैं तो उसका फल हमें अवश्य मिलता है। तो हल्दी की गांठ का आपने बहुत अधिक उपाय सुना होगा। अगर विवाह संबंधी कोई भी अड़चने, बाधाएं, रुकावटें हो तो उसको दूर करने के लिए हल्दी की गांठ का उपाय बहुत किया जाता है। तो जो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, आपने सुन भी रखा होगा या नहीं भी सुना तो कोई बात नहीं, आप इस उपाय को श्रद्धा भाव के साथ अवश्य कीजिएगा। आपके जीवन की जो भी विवाह संबंधी अड़चने, बाधाएं, रुकावटें वो अवश्य दूर होंगी। किसी भी प्रकार की विवाह में अड़चने आ रही हैं वो अवश्य दूर होंगी। संजोग नहीं बन रहे तो संजोग बनने शुरू हो जाएंगे। बहुत ही सरल, बहुत ही अचूक से ये उपाय हैं, आप आसान तरीके से कर सकते हैं। तो आपने करना क्या है कि इस उपाय को करने के लिए एक हल्दी की गांठ किसी भी गुरुवार के दिन आप ले लीजिए, साबुत होनी चाहिए, छोटी सी देख लीजिए। आपने पूजा आराधना करनी है, भगवान श्री विष्णु भगवान की पूजा आराधना करने के बाद आप उस हल्दी की गांठ को पीले धागे में बांध के गले में पैंडल की तरह भी पहन सकते हैं और अपने दाहिने हाथ में बाजू पे भी बांध सकते हैं। इस उपाय को करने के से आपके जीवन में जो भी विवाह संबंधी अड़चने, बाधाएं, रुकावटें होती हैं वो दूर होती हैं, विवाह के संजोग बनने शुरू हो जाते हैं। दूसरा उपाय, एक हल्दी की गांठ आप लीजिए और उसे गुरुवार के दिन आप अपने तकिए के अंदर रख दीजिए और जहां आप सोते हैं या उस गद्दे के नीचे रख दीजिए, तो आपने अपने सिरहाने के नीचे एक हल्दी की गांठ अवश्य रख के सोना है। तो इस तरह से करने से भी जो भी आपकी विवाह संबंधी अड़चने या बाधाएं, रुकावटें आ रही होती हैं वो सारी दूर होती हैं। तीसरा उपाय, आपने करना क्या है, गुरुवार के दिन आप एक हल्दी की गांठ ले लीजिए और उसे आप एक ग्लास में, एक बॉटल के अंदर या जग में रख दीजिए, उस पानी भर के, तो उसका एक पानी तैयार हो जाएगा। फिर आपने वह पानी पीना है।
गुरुवार के दिन भी पीना है और अगले दिन शुक्रवार के दिन भी पीना है। इस तरह से आपका जो शुक्र और गुरु दोनों ही उच्च कोटि का होगा। बृहस्पति अगर आपका नहीं सही है, बृहस्पति देव की कृपा दृष्टि नहीं मिल पा रही है तो वो भी आपको मिलने लग जाएगी। तो ये आप उपाय कर सकते हैं। चौथा उपाय जो बहुत ही खास उपाय है, विवाह संबंधी कैसी भी अड़चने, बाधाएं, रुकावटें आ रही हैं तो आप एक हल्दी की गांठ लीजिए, माता तुलसी के समक्ष जाइए। गुरुवार के दिन आपने ये उपाय करना है। माता तुलसी के समक्ष आप हाथ जोड़ के प्रार्थना कीजिए, हल्दी की गांठ अपने हाथ में ले लीजिए। आपके विवाह संबंधी जो भी अड़चने, बाधाएं, रुकावटें आ रही हैं, वह प्रार्थना करिए कि वह दूर हो जाए और वह हल्दी की गांठ जड़ पे, तुलसी की जड़ के पास दबा दीजिए प्रार्थना करते हुए। और नियमित रूप से आप तुलसी माता की देखभाल और जल चढ़ाएं, जोत जैसे कि शाम के समय आप अवश्य प्रज्वलित करें। तो इस तरह से आपने यह पूजा आराधना करनी है। तो इस तरह से जो हल्दी की गांठ के उपाय आप ज़रूर कीजिए। इसमें से कोई भी आप एक उपाय कर सकते हैं, आपकी कोई भी विवाह संबंधी अड़चने, बाधाएं, रुकावटें हो वो अवश्य दूर होंगी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाना, जिससे कि मेरी इस प्रकार की जो भी वीडियोस है आप तक अवश्य पहुंचे। और वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखना ना भूलें। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मैं फिर आऊंगी इसी तरह के बहुत ही सरल अचूक से उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा।